वैसे भई लोग आज अपन करेंगे Redmi Note 11 Pro Plus पर BGMI टेस्ट वैसे डिवाइस पर लगा हुआ है Qualcomm Snapdragon 695 का 5G चिपसेट सीधे चलते हैं डिवाइस की सैटिंग की ओर देखिए डिवाइस की स्टोरेज 4DC भरी थी बस देखिए 6128GB वाला वेरियंट ही तुमारे भई के पास सीधे आगया तुमारा भई BGMI के अंदर देखते हैं ग्रेफिक गजब सीन, स्मूथ प्लस अल्टरा, बैलेंस पे भी अल्टरा, HD पर हाई, HDR उकाट से भार यहां से भड़ते आगे, स्मूथ प्लस अल्टरा करके, कलर्फुल करके, 2X करके, सेफ करते हैं सीधे देखते हैं BGMI के कलचेस, उसके बाद, क्लासिक मैच पर, Redmi Note 11 Pro Plus की पर्फोमेंस, विथ, FPS मीटर तो भई लोग, तुमारा भई करने वाला है 10K सस्क्राइबर कम्पलीट होने पर, एक स्मार्टफोन का गिववे, अंडर 15K, जी हां ये गिववे, रैंडम सस्क्राइबर को मिलेगा, बट ध्यान दीजेगा, आपकी कंट्री, इंडिया होना चाहिए क्योंकि तुमारा भई खुद आकर आपको स्मार्टफोन गिफ्ट करेगा, सो चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा तो भई लोग, रैंडमी नोट 11 प्रो प्लस को लेकर, तुमारा भई सीधे कूद या छोटू टेमपल के उपर, यहां देखिए, एकेम पड़ी है, मजा आएक अप, सामनी की ओर पर एक बंदा है, सीधे फेकताउं चिमनी चुमनी, क्या मेरी चिमनी चुमनी बंदे की पप अपसील, यह बंदे ने हमारे भई को यूजी पेल दिया था, इसकी पेटी बनाता हूँ, पेटी बनाने के बाद, देखिए, उपर की ओर ग्रीन कलर से, एप्पियस मेटर चालू है, जी हां, डिवाइज ने एप्पियस को ऐसा काउंट किया है, भाई, मजा आ गया, वैसे कहीं कहीं पर डिवाइज, 40 एपियस से उपर भी काउंट करता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, वैसे सामने वाली दिवाल के पीछे, एक बंदा केम्पिंग गड़ा कर बेठा था, सीधे बंदा दिखा मेरे को, केम्पिंग, जी हां, केम्पिंग गड़ा कर बेठा थ सीधे बंब से नौक, आगे जाता हूँ, गजब सील, एक बंदे ने तुमारे भे का किल खा गये याँ पर, देखिए, चटोरा बंदा याँ पर, एक और बंदा या नीचे, ओ भाई साब, तुमारा भई पीछे है, ये भागा, भगोड़ा बंदा, सीधे पेटी, इस भगो इस लुटेरे बंदे की पेटी बनाने के बाद, रिकॉल टावर के पास, एक साब दिखा, सीधे नौक, जाकर पेटी बनाता हूँ, सीधे पेटी, इसकी पेटी बनाने के बाद, गाड़ी में बेटकर, आगे जाता हूँ, देखिए, यासनाया के पास आते बराबर, एक बं सेट जिसका अंतुतु स्कोर चार लाग से उपर है एक बंदा दिखा देखिए इसकी हरकत देखना भगोड़ा बंदा कूद कर भाग रही ये तो ये भाई साब डर के मारे खूद खूद के भाग रहे थे सीदे नॉक फिनिश वैसे तुम्हारा भाई अभी लूट के सरकल पर है मतलब यासनाया का में होड द्रॉप एक बंदा आया सीदे नॉक सीदे पेटी इसकी पेटी बनाने के बाद मैं बता दूँ डिवाईस पर जाय पीछे वाली बिल्डिंगों पर आया देखिए एक बंदा दिखा सीदे नॉक इसको नॉक करने के बाद एक और बार ग्रेनेट फेकता हूँ क्योंकि हमारे भाई के अनुसार उपर की ओर दो बंदे हैं सीदे जाता हूँ रसमार ने मतलब पेटी बनाने दोनों की बंदे है कहाँ पर ये देखिए गजब सीन ये वाला नॉक और ये भागरा था भगोडा बंदा सीदे नॉक इसकी पेटी पहले बनाता हूँ हमारे भाई को नॉक कर दिया था इसने बहुत ज़्यादा खतरनाक सातिर बंदा इसकी पेटी बनाने के बाद तुमारा भाई सीदे मतलब मेन बिल्डिंग जोकी केmpre building है जिहां यहां पर पूरे Camper बेठे रहते हैं ग्रिनेट और चुमनी फेकताँ उपर की ओर क्या बंदा फूटेगा या फिर जलेगा या फिर जाके मारना पड़ेगा इसको वैसे ये डिवाइस 40-500 पर काउंट कर रहे मतलब कोई भी समस्या होने निवाली ये थाट टीपी भी बाज सीदे पेटी इसकी पेटी बनाने के बाद तुमारा भाई पेटी लूटेगा पेटी लूटेने के बाद सामने वली बीडिंग पर मतलब री स्टोरी पर एक बंदा था वो भी भाग रहा था सीदे पिछवाडे पे गोली मारा नौक और तुरंत कूद के गया पेटी बनाने पेटी बनाने के बाद नीले वाले घर से हमारे भई को एक बंदा टकले पर गूली मार रहा था जी हाँ उनका दो लेवल का हेलमेट डेमेज कर दिया सामने वाले बंदे ने देखिए और यहाँ पर तुमारे भई ने बतला ले लिया जी हाँ उसने दो लेवल का हेलमेट डेमेज किया था तुमारे भई ने सीधे तोड़ दिया अब फेकता हूँ चिमनी चुमनी सामने वाले बंदे की पपी लेने के लिए जी हाँ किल कन्फम होगा मेरा एक किल कन्फम एक और बंदा है वहाँ पर वैसे इस दूसरे बंदे के लिए तुमारा भई ग्रेनेट फिक गा कोई दिक्कत है ने मेरी चिमनी चुमनी ने सामने वाले दूसरे बंदे को नौक कर दी मतलब पपी ले ली यहाँ से जाता हूँ सीदे आगे की उर एक बंदा दिखा मेरे को शायद टीम में ठेल लुक का है कहाँ पर देखिए कजब सील मेरे को सामने वाले बंदे ने खतरनाक वाला स्प्रे मारा सीदे एक एचपी कोई दिक्कत है नी हीलब करने के बाद उपर जाता हूँ इसकी पेटी पहले बनाता हूँ उसके बाद मीचे वाले को देखूँगा पेटी बनाकर पेटी लूटूँगा पेटी लूटेने के बाद देखिए कजब सी मैं खिडकी से अंदर घुसा नहीं चाकर मारता हूँ एक मातर बंदा यहां पर देखिए नीली छडी देखिए इस नीली छडी को अपनी जान बचाकर भागरी थी सीधे पेटी इसकी पेटी बनाने के बाद गाड़ी उठाकर मेन जोन पर आया में सामने की और पत्थर के पास दो साप गजब सीन और यहां पर AWM का डेमेज आखिर कार गया कहां एक बंदा नौक दूसरा बंदा बंदर के जिसे उचक उचक कर भाग रहे और यहां पर यह हो क्या रहे क्या 40 EPS के डिवाइजों पर स्नाइपिंग करना इतना मुश्किल है सामने की और स्नाइपिंग के अलावा डिवाइज ने हर चीज़ पर अच्छी खासी पर्फूमेंस गेन किया जी हाँ EPS मीटर 40 से उपर चला है आधे से ज़्यादा गेम प्ले पर मतलब अच्छी खासी पर्फूमेंस गेन करता है डिवाइज सामने की और एक साप था सीदे पेटी तुमारे भही ने 24 स्किल आसानी के साथ निकाल लिया रेडमी नोट 11 प्रो प्लस पर और यहाँ पर गजब सी आखरी बंदा भी साप था इसकी पेटी बनाने के बाद तुमारे भही ने 25 स्किल असानी के साथ निकाल लिया देखिए अच्छी खासी पर्फोमेंस थी याँ पर Redmi Note 11 Pro Plus की तो भाई साब ये था Redmi Note 11 Pro Plus का BGM I test with gameplay So I hope guys आपको ये वीडियो बहुत ज़दा पसंद आयोगी Like, Share and Channel को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा